गाइस वेलकम बैक और नेक्स्ट डे है ये कंटिन्यू हो रहा है ब्लॉग आज है तुलसी विवाह तो सबको हैप्पी तुलसी विवाह और देवउठनी एकादशी की बहुत बहुत बधाइयाँ। और सबसे पहले मैंने किचन में साफ़ सुथरा कर लिया, मैंने किचन पूरा नीट एंड क्लीन हो गया है। अब साफ़ सुथरे किचन में और कुछ नहीं बनेगा, सिर्फ़ भोग बनाना है। तो भगवान विष्णु को जो है प्रिय है बेसन का हलवा। तो मैं बनाने वाली हूँ बेसन का हलवा, घी मैंने ले लिया है। घी अच्छे से घी में जैसे लड्डू बनाते हैं ना तो लड्डू के लिए जैसे घी पड़ती है, वैसे हलवे के लिए चाहिए घी। और बेसन साफ़ सुथरा बेसन मैंने अलग से लेकर रखा था, जो सिर्फ़ पूजा के लिए। तो अब ये हलवा बनाते हैं और बाकी जो जो तैयारी करूँगी, रंगोली भी डालना है, इसके बाद रंगोली डालूँगी। तो सारी तैयारियाँ करते हैं और फिर मिलते हैं।
तो मित्रों, मैं आ गई थी अपनी पीछे वाली बालकनी में। यहाँ इस बालकनी में धूप भी बहुत बढ़िया आती है और मेरी तुलसी माता जो है, ईशान कोण पड़ता है मेरा ये। यहीं पे मैंने इनको स्थान दिया हुआ है। बस इनका श्रृंगार में मतलब अभी साड़ी मैंने पहना दिया, साड़ी वगैरह पहना कर रेडी कर दिया, गमले को अच्छा कर दिया, सही से सजा दिया। अब इनके आसपास जो है रंगोली वगैरह डालकर थोड़ा डेकोरेशन कर लेती हूँ, क्योंकि तुलसी विवाह के दिन ना जितना अच्छा सुंदर सा सजा लो उतना अच्छा होता है। तो पीहू स्कूल गई हुई थी तो मैंने बोला मेरे पास टाइम है, आराम से कर लूँगी। तो मैंने यहाँ भी डेकोरेशन किया, फिर अपने आँगन में भी, घर के आँगन में भी रंगोली डाली। साथ ही साथ भोग प्रसाद के लिए बेसन का जो है हलवा वो रेडी कर रही थी।
मैं रेडी होकर आ गई हूँ, मैंने साड़ी पहन लिया है, रेडी हो गई हूँ। पाँच बज रहे हैं और फटाफट से अब मैं थाली रेडी कर रही हूँ पूजा की और प्रसाद वगैरह सब लेकर चलते हैं। तुलसी दल भी मैं निकाल लेती हूँ क्योंकि मैं एक दिन पहले ही तोड़ कर रख ली थी, तो तुलसी दल भी मैं ले लेती हूँ। सारी चीज़ें लेकर फिर प्लेट रेडी कर कर आपको फिर मिलती हूँ। सबसे पहले तो दो घी का दीपक मैंने रेडी किया है, माता रानी की चुनरी है, महावर आप रखिए इसमें और मंगलसूत्र रखिए। ये देखिए मंगलसूत्र, आपके पास जो ज्वेलरी मैंने एक साथ में इयररिंग भी रखा है, ये मंगलसूत्र के साथ ये इयररिंग हो गया और चूड़ी हो गई, चूड़ी सिंदूर हो गया आपका। और मैंने जो जो चलना, ये काजल हो गया, लिपस्टिक हो गया, मेहंदी हो गया, श्रृंगार का सारा चीज़ और बिंदी बिंदी हो गया। तो ये देखिए, ये जो है माता रानी की सारी श्रृंगार की चीज़ रेडी हो गई है। अब इस तरीके से हम माता रानी का श्रृंगार करेंगे, विवाह करेंगे और चुनरी उड़ाएंगे। ये देखिए प्रसाद जो है, भोग प्रसाद मैंने बेसन का हलवा जो बनाया था वो ले लिया दो जगह, एक तुलसी मैया के लिए, विष्णु जी के लिए। तो विष्णु जी को बहुत प्रिय तुलसी दल, तो तुलसी दल डालें, दोनों भोग प्रसाद में तुलसी दल डालें। इसके बाद ये जो ग्यारह तुलसी है वो विष्णु जी को अर्पित करेंगे। तो ये लेकर चलती हूँ ऊपर और इस तरीके से जो है मेरी पूरी थाली रेडी हो गई है। अब हम पूजा करते हैं। सबसे पहले विष्णु जी को जगाएंगे, फिर हल्दी लगाएंगे, मेहंदी लगेगा, फिर यही मेहंदी और हल्दी फिर तुलसी माता को लगेगा।
तो मित्रों, सबसे पहले तो मैंने देव जगाया, जो आप जानते हैं गीत है, उठो देव जागो देव वाला जो गीत है वो गाकर देव जगा लिया था मैंने, वो पूरा प्रोसेस नहीं दिखाई हूँ। अब उसके बाद भोग लगाया मैंने विष्णु जी को, लक्ष्मी नारायण जी को। अब भोग लगाकर फिर उसके बाद अब मैं इनको विवाह जो होता है, विवाह का पूरा जो प्रक्रिया वो करते हैं। सबसे पहले मैं लड्डू गोपाल के साथ विवाह करवाती हूँ तो पहले इन्हें हल्दी लगाऊँगी, इन्हें मेहंदी लगाऊँगी, फिर तुलसी माता को हल्दी और मेहंदी लगाऊँगी। क्योंकि बोला जाता है जो हल्दी लगता है ना वो विष्णु जी का छुआ हुआ होना चाहिए, तब तुलसी माता को लगाया जाता है, तो बहुत अच्छा माना जाता है। जैसे हम शादी विवाह में जैसा करते हैं कि दूल्हे के यहाँ से हल्दी आती है, वैसे ही यहाँ भी वही प्रोसेस होता है। तो बस ये देखिए अब यहाँ से मेरा काम हो गया। अब तुलसी मैया के पास जा रही हूँ, उन्हें सबसे पहले तो धूप बत्ती और दीपक जलाना है, सबसे पहले उनका आवाहन करना है और उसके बाद अब मैं इनका पूरा श्रृंगार करूँगी और पूरा हल्दी मेहंदी सारी चीज़ें करवाऊँगी। और इस तरीके से मैंने पूजा किया। और क्या है, इस बार मैं अकेली थी, हस्बैंड जो है अंकित जी है वो टूर पे थे, तो मुझे अकेले ही सारा चीज़ मैनेज करना पड़ रहा था। बहुत सारा काम हो जाता है कब जब आप ऐसा कुछ आयोजन करते हो, कुछ पूजा पाठ होता है ना, तो छोटी-छोटी चीज़ें बहुत सारी होती है। तो देखिए हल्दी जो है मैंने सबसे पहले हल्दी लगाया, पाँच बार हल्दी लगाया जाता है ना, वैसे ही मैं पाँच बार हल्दी लगाई हूँ। इस तरीके से हल्दी चूमते हैं जो बोला जाता है कई जगह में, तो वैसे ही आपके यहाँ क्या बोलते हैं वो आप मुझे कमेंट्स में बताना। और हल्दी के बाद अब लगेगी मेहंदी, तो तुलसी मैया को अब मेहंदी भी लगा रही हूँ। हल्दी लग गई, मेहंदी लग लगा दी। अब इसके बाद जो है अब मैं श्रृंगार शुरू करते हैं। सबसे पहले बिंदी लगाते हैं माता रानी को, तो सबसे पहले बिंदी लगाया। सारा प्रोसेस दिखा रही हूँ मैं, मैं मेरे पास जो जो मैंने श्रृंगार का लाया था, काजल मैं ज़रूर रखती हूँ कोई भी माता का जब भी करती हूँ मैं वैभव लक्ष्मी जो, क्योंकि काजल मुझे बहुत प्रिय है और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि कोई जो स्त्री है उसका श्रृंगार जो होता है ना काजल से बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। आँखों की सुंदरता बहुत ज़्यादा मायने रखती है लुक के लिए। अब माता को उन चुनरी मैंने ओढ़ा दिया है। अब चुनरी ओढ़ाने के बाद अब माता बहुत सुंदर लग रही थी, बहुत सुंदर लगता है। आज के दिन अलग ही रूप खिल जाता है तुलसी माता का जो रूप है ना, बहुत अच्छा लगता है। और अब बस चुनरी ओढ़ाकर उनका उनको थोड़ा सा है ना फिर से मैं ये दीपक दिखा रही हूँ। अब दीपक दिखाने के बाद जो विवाह का मेन जो काम होता है सुहागन वाला, अब सिंदूर लगाना है। सिंदूर लगवा के फिर उसके बाद मंगलसूत्र वगैरह का पहनाऊंगी मैं। तो ये देखिए ये जो है मंगलसूत्र मैंने ये ख़रीदा था नया, तो मंग मंगलसूत्र पहनाया। ईयर रिंग भी जो है साथ में कान का भी था, तो इस कान का भी मैंने इसमें ही कर दिया। अब उसके बाद महावर लगाऊंगी। महावर लगा कर है ना उसके बाद जो है भोग वगैरह पूरा कंप्लीट हो गया, विवाह का सारा चीज़ श्रृंगार और अब उसके बाद जो है भोग लगाऊँगी। इस तरीके से तुलसी विवाह मैंने किया। अब मैं नीचे आ गई थी, नीचे ड्राइंग रूम में। अब दीपक, पांच दीपक निकाला है। एक दीपक जो किचन में मैं लगाती हूँ हमेशा अन्नपूर्णा के नाम पे, क्योंकि घर का जो मेन होता है अन्नपूर्णा माता, कि आपके भंडार भरा रहे। अब उसके बाद मेरी फ्रेंड ने भी है ना तुलसी विवाह का आयोजन किया था और हम सब वहाँ इनवाइटेड थे, जितने भी हमारे कॉलोनी में हमारे लाइन में थे जितने सब थे, तो काफ़ी लोग आए थे। और फिर से मैंने यहाँ पे फिर से पूजा किया वैसी विधि विधान से जिस तरीके से मैं करी थी वैसी हल्दी मेहंदी सब चीज़ किया, बिंदी लगाया, सुहाग का चूड़ी वगैरह अर्पित की। तो ऐसे जितनी भी लेडीज़ आई थी ना यहाँ पे सब वैसे ही कर रहे थे। और सच बताओ तो सब मिलकर गैदरिंग करते ना तो उसका अलग ही मज़ा हो जाता है, बहुत अच्छा लगता है। पर ये दो साल से हम दोनों ही फ्रेंड हैं, ये मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है काजल भाभी, तो ये भी पिछले साल से इन्होंने भी स्टार्ट किया था। ये है कि ये सबको बुलाती हैं और मैंने भी पिछले साल से ही ये तुलसी विवाह का जो है शुरू किया था, दोनों का साथ में ही हुआ था। और मैं अपना कर कर फटाफट निपटा कर इनके पास आ जाती हूँ, तो इन्हें भी जैसे कुछ हेल्प रहता है, कुछ ज़रूरत होती है तो साथ में हेल्प करा देती हूँ। जो ज़रूरत हो, आइडिया हो, तो जैसे कुछ स्किप होता है तो कभी कभी हो जाता है ना, हम पूजा करने बैठते हैं और ज़्यादा गैदरिंग हो जाती, कुछ हो जाता तो माइंड से कुछ स्किप हो जाता है, तो इस तरीके से मिलजुल कर आपस में पूजा पाठ करते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए इस तरीके से ये एक मेमोरी है हमारे लिए, बहुत अच्छा लगता है। जब कभी हम फ्यूचर में अपनी पुरानी मेमोरी को देखते हैं ना तो वो रिफ़्रेश करते हैं अपने मेमोरी को, तो बहुत अच्छा लगता है कि हाँ हम ऐसा किया करते थे, वैसा किया करते थे। और मुझे लगता है ना कि हर किसी को अपनी मेमोरी है ना संभाल कर रखनी चाहिए, क्योंकि हर बात हमें याद नहीं होती है। पर हाँ, ये वीडियो जो है ना बन गया है ना, अब ये कभी भी मैं देखूँगी ना तो बहुत अच्छा लगेगा मुझे और मिस करूँगी इस सारे मोमेंट को, बहुत मिस करूँगी मैं। आगे बताऊँगी क्यों मिस करूँगी, वो भी इसका रीज़न है। और देखिए अब इसके बाद आप तुलसी विवाह होने के बाद, पूरा कंप्लीट विवाह होने के बाद हम परिक्रमा लगाते हैं। आपके ऊपर है पाँच, सात, ग्यारह, इक्कीस, जितना भी, वैसे एक सौ आठ परिक्रमा लगाया जाता है। तो आप उस नहीं हो सकता एक सौ आठ अगर, तो आप अपने हिसाब से लगाएं। और इस तरीके से हम इंजॉय करते हुए अपने ब्लॉग को एंड करते हैं। फिर आप बताना कैसा लगा ब्लॉग।